हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है I T fighter YouTube channel में। डेली हमारी क्लास एट पी एम में होती है। अगर किसी नेटवर्क की वजह से अगर लेट हो जाता है तो उसकी इन्फॉर्मेशन हम आपको टेलीग्राम ग्रुप में दे देते हैं या टेलीग्राम चैनल, तो आप उस आप उस पर ज्वाइन हो जाइए। उसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, वहाँ से आप आपको पी डी एफ नोट्स वगैरह भी मिल जाएंगे, है ना। तो वहाँ उस ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन करें। वहाँ पर लगभग दो हज़ार प्लस वहाँ पर मेम्बर जुड़े हुए हैं। टेलीग्राम चैनल की बात करें, वहाँ पर लगभग थ्री हज़ार मेम्बर जुड़े हुए हैं ना। तो उन सारे ग्रुप को ज्वाइन करके रखिए। वहाँ पर इन्फॉर्मेशन, कोई जॉब नोटिफिकेशन भी वहाँ पे हम आपको प्रोवाइड कराते रहते हैं, ठीक है। तो होता क्या है कि कुछ कुछ जो छोटी चीज़ें, जो छोटी इन्फॉर्मेशन होती है तो उन पर वीडियो नहीं बनाया जा सकता, इसलिए हम उनकी इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ पर टेलीग्राम चैनल और ग्रुप में डाल देते हैं, तो उसे आप ज्वाइन करके रखिएगा, ठीक है। तो आज की इस क्लास में हम ISRO and N C L exam से रिलेटेड यहाँ पर बीस क्वेश्चन, यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं। और आज आपको स्कोर यहाँ पर करना है सत्रह प्लस सेवनटीन प्लस आपको यहाँ पे क्वेश्चन सही करने हैं। और इसका आपको स्कोर कहाँ पर लिखना होगा, पब्लिक कमेंट में आपको लिखना होगा कि सर हमारे इतने क्वेश्चन सही हुए या इतने गलत हुए, ठीक है। तो ये आपको स्कोर अपना कमेंट जरूर करना है। और स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। तो जो स्टूडेंट्स अभी हमारे चैनल में पहली बार विजिट करें, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन ऑन कर लें, जिससे जो भी वीडियो हम अपलोड करेंगे आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है आज की इस क्लास का। फर्स्ट क्वेश्चन, एल्यूमिनियम ब्लॉक के चिकनेपन के लिए कौन सी फाइल सबसे उपयुक्त है? इंग्लिश देखें, इंग्लिश ज़्यादा बेस्ट रहेगा। Which one of the following file is most suitable for smooth finish and aluminium block. तो एल्यूमिनियम ब्लॉक के लिए यहाँ पर कौन सी फाइल का यूज करते हैं, चार ऑप्शन दिए गए और आपको यहाँ पे क्वेश्चन नंबर भी लिखना है, ठीक। क्वेश्चन नंबर के साथ में जो आंसर है उसको लिखना है। तो जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या होगा। तो हमारा सिंगल कट फाइल, ठीक है। राइट आंसर क्या होगा, single cut file. Single cut file का प्रयोग हम एल्यूमिनियम ब्लॉक के लिए करते हैं। राइट आंसर हमारा कौन सा, डी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है point angle of centre punch. यहाँ पे सेंटर पंच का एंगल पूछा गया है। सेंटर पंच का एंगल कितना होता है, नब्बे डिग्री होता है। प्रिक पंच का तीस डिग्री और साठ डिग्री हमारा डॉट पंच का होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन से पूछा गया question number three, V block are available. हमारा जो we block है कितने ग्रेड में पाया जाता है, A and B grade, A A B C और A grade and B grade, किस आ, किस में पाया जाता है? We block जो होता है ए एंड बी ग्रेड में पाया जाता है। जिन बच्चों ने बी आंसर दिया, सॉरी ए आंसर दिया है उनका आंसर सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से क्या पूछा गया है, vernier depth gauge is used to for measuring. Vernier depth gauge का प्रयोग आ, मापने के लिए करते हैं, तो क्या मापते हैं इससे, ठीक है। तो इसका प्रयोग हम क्या मापते हैं, क्या चेक करते हैं, तो ऑप्शन है external dimension, internal dimension, step depth of blind hole, pitch diameter. तो ये चार ऑप्शन है, क्या होगा right answer question number four का?
वन ईयर डेप्थ गेज का प्रयोग कहाँ पर करते हैं? तो वन ईयर डेप्थ गेज का प्रयोग हम जो स्टेप में हमारी जो गहरा जो हमारे स्टेप में ब्लाइंड होल होते हैं उनकी हम गहराई मापने के लिए करते हैं। राइट आंसर हमारा सी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है और ये भी काफ़ी पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, हर एग्जाम में क्वेश्चन ये आपको देखने को मिलता है। The movable jaw of bench vice is not moving even though the spindle is turn is to due to reasons that. जो हमारा बेंच वाइस है उसका भी क्वेश्चन प्रीवियस पेपर में जब हम आपको सॉल्व कराते हैं वहाँ पर भी क्वेश्चन आया था। बेंच वाइस में जो जब हम स्पिंडल को घुमाते हैं हैंडल के द्वारा तो हमारा जो मूवेबल जा है वो मूवमेंट नहीं करता, आगे पीछे नहीं जाता है। इसका क्या कारण है? ऑप्शन है fix and movable jaw are overwrite, spindle is pin broken, spring is not functioning, thread on spindle are slightly run out run out. तो यहाँ पे जो बच्चे इस क्वेश्चन का गलत आंसर दे रहे हैं, मतलब यहाँ पे थोड़ा सा आप लोगों को थ्योरी भी पढ़ना चाहिए। क्या क्या रीजन हो क्या क्या रीजन होते हैं अगर हम स्पिंडल को घुमाएं तो हमारा मूवेबल जा आगे पीछे नहीं जाता। तो ये थ्योरी इसको भी पढ़े हैं, क्योंकि आप अगर थ्योरी नहीं पढ़ते केवल एम सी क्यू करते तो आपका कभी भी फंडामेंटल क्लियर नहीं होगा, है ना। थ्योरी पढ़ें इसके बाद एम सी क्यू करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हमारा स्पिंडल is broken. हमारी जब स्पिंडल की पिन टूट जाती है तब हम तब जब हम स्पिंडल को घुमाते हैं तो जो हमारा मूवेबल जा वो आगे पीछे मूवमेंट नहीं करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन राइट आंसर हमारा बी ऑप्शन हो जाएगा। Next question, a divider used for, divider का प्रयोग कहाँ करते हैं? Scribing circles, scribing arc, scribing and stepping and distance और fourth option all of this. तो डिवाइडर का प्रयोग कहाँ पर करते हैं? किस आ, चार ऑप्शन है, क्या होगा right answer question number six का? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन हो जाएगा। स्क्राइबिंग जो आ, जो सॉरी जो हमारा डिवाइडर होता है उसका प्रयोग हम स्क्राइबिंग सर्किल मतलब सर्किल भी खींचते हैं और आर्क भी खींचते हैं, और यहाँ पे अलग अलग अगर कुछ दूरी में स्टेप में डिस्टेंस करना है, जैसे डिवाइडर के माध्यम से एक हमने यहाँ से हमने चाप लगाया यहाँ से, फिर जो पहला पॉइंट यहाँ पे हमने रखा था वही लेग का पॉइंट यहाँ पर उठा के रखेंगे और ये फिर अगला एक चाक, मतलब कोई दूरी है उसको विभाजित करना है वहाँ पर इसका भी प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है another name of hand file है। हैंड फाइल का दूसरा नाम क्या है? Option है square file, parallel file, flat file, safe and edge file. तो another hand file, hand file का दूसरा नाम क्या होता है फ्रेंड्स? हैंड फाइल का दूसरा नाम हमारा सेफ एज फाइल होता है। राइट आंसर हमारा डी ऑप्शन हो जाएगा। कल क्वेश्चन आया था ISRO के पेपर में जो पूछा क्वेश्चन पूछा गया था। देखिए जो बच्चे ISRO का पेपर आ, कल का वीडियो देखे थे तो वो देख लीजिए अगर आपने नहीं देखा है आ, सही से प्रॉपर। तो नेक्स्ट जो सॉल्यूशन है जो दो हज़ार पंद्रह में ISRO का पेपर हुआ था विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर का, उसका पेपर कल हम सॉल्यूशन देंगे कल एट पी एम। तो एट पी एम में कल जरूर आइएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है the best way of avoid accident, accident से बचने का सबसे अच्छे तरीका क्या है? ऑप्शन है doing work in accident way, doing work in one's way and Observing safety and rules related to job a machine work place work place and fourth option using safety equipment. क्या होगा राइट आंसर? सुरक्षा दुर्घटना से बचने का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है? पुराने तरीके से कार्य करना, अपने तरीके से कार्य करना, कार्य और मशीन युक्त कार्यस्थल से संबंधित नियमों का पालन करना, फोर्थ ऑप्शन है सुरक्षा उपकरणों का इस्तेमाल करना। तो दुर्घटना से बचने का सबसे अच्छा तरीका कौन सा होता है? सी ऑप्शन, कार्य और मशीन युक्त कार्यस्थल से संबंधित नियमों का पालन करना। अगर हम संबंधित नियमों का पालन करेंगे, जो भी सेफ्टी वो अगर हम यूज करेंगे तो हमारा दुर्घटना नहीं होगा। अगर आप डी ऑप्शन लगाते हैं सुरक्षा उपकरणों का इस्तेमाल करना, अगर आप सुरक्षा उपकरणों का इस्तेमाल करते हैं लेकिन आपको मशीन प्रॉपर चलाना नहीं आता कि किस प्रकार से हमें मशीन को स्टार्ट करना है, किस प्रकार से क्लोज करना है, क्या उस मशीन को चलाने के क्या नियम है, अगर वो हमें नहीं पता है तो फिर हमें उस सेफ्टी जो यूज कर रहे हैं उसका कोई कोई मतलब नहीं होता है, क्योंकि उससे भी दुर्घटना अक्सर हो जाती है। तो राइट आंसर हमारा सी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से पूछा the jaw in the type of wrench open parallel with the help of screw for different screw size of nut these are. देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर हम पढ़ लेते हैं। इस प्रकार के रेंच का जबड़ा स्क्रू की सहायता से समांतर खुलता है, अलग अलग प्रकार के नटों के लिए होते हैं। तो यहाँ पे रेंच के यहाँ पे नट खोलने के लिए प्रयोग करते हैं। और यहाँ पे पूछा गया वो कौन सा हमारा पाइप, कौन सा हमारा रेंच है जिस जो जिसका जबड़ा स्क्रू की सहायता से समांतर खुलता है, तो वो हमारा मंकी रेंच होता है। राइट आंसर हमारा बी ऑप्शन हो जाएगा। जिन बच्चों ने बी आंसर दिया उनका क्वेश्चन का इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है स्ट्रेट पिन हैमर का प्रयोग होता है। ऑप्शन है, इंग्लिश में देख लेते हैं, the pin of straight pin hammer angular to the handle, straight to the handle, cross to the handle और बेस्ट टुवर्ड the handle. ठीक है, स्ट्रेट पिन का जो पिन होता है वो हमारा हैंडल के सीध में होता है, जो क्रॉस पिन होता है वो हमारा हैंडल के क्रॉस में होता है। ठीक है, तो यहाँ पे स्ट्रेट पिन हैमर पूछा गया तो स्ट्रेट पिन हैमर का जो पिन होता है वो हैंडल के सीध में होता है। Next question, question number eleven में क्या पूछा गया है, the ratchet stop in the micrometer help. Ratchet micrometer में जो हमारा रैचेट स्टॉप होता है उस पर कौन सी थ्रेड कटी होती है ये भी बताइएगा। और इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि माइक्रो माइक्रोमीटर में जो हमारा रैचेट स्टॉप है उसका क्या कार्य है। दबाव को नियंत्रित करता है, स्पिंडल को लॉक करता है, शून्य त्रुटि को समायोजित करता है, कार्य को रोक कर रखता है। Control the pressure, lock the spindle, adjust zero error, hold the hold the work piece. क्या होगा राइट आंसर? जो हमारा रैचेट स्टॉप होता है माइक्रोमीटर उसका कार्य होता है जो हमारा जो हमारा जो हम माप रहे हैं या मतलब समझ लीजिए प्रेशर को कंट्रोल करता है। ठीक है, प्रेशर को क्या है कंट्रोल करता है। तो हमारा राइट आंसर क्या होगा, ए ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर स्पिंडल को लॉक करता है ये नहीं होगा। ठीक है, जो भी हम मूवमेंट है वो तो हम लॉक लॉकिंग स्क्रू का काम करते हैं। जैसे हम कोई जॉब माप रहे हैं और हमने अब हमें दे हमने जान गए कि भाई ये पच्चीस एम एम का ये जॉब है, तो वहाँ पर क्या है लॉक कर देंगे ताकि हमारा माइक्रोमीटर का जो साइज है वो हिले नहीं। ठीक है, तो वो लॉकिंग कर देते। इसका काम होता है मुख्य प्रेशर को कंट्रोल करना। माइक्रोमीटर में जो रैचेट स्टॉप होता है, रैचेट स्टॉप में जो थ्रेड कटी होती है वो आपको बताना था। तो रैचेट स्टॉप में जो हमारी थ्रेड कटी होती है वो हमारी बट्रेस थ्रेड कटी होती है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में पूछा गया the convert the minor sorry the convert the convert inner motion of plunger of it in dial indicator to rotary motion of pointer, which one of the following mechanism is used for. तो ऑप्शन है quick return mechanism, rack pinion mechanism, screw thread mechanism, hydraulic mechanism. ये है। और हिंदी में देख लेते हैं, एक डायल एक हमारा डायल इंडिकेटर है और के प्लंजर की आंतरिक गति को पॉइंटर के घुमावदार चक्र में परिवर्तन करना है। निम्नलिखित में कौन सा तंत्र इसके लिए प्रयुक्त होगा? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, क्या होगा right answer? Question number twelve का राइट आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट, वीडियो अगर पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का हमारा राइट आंसर हो जाएगा rack pinion mechanism. Rack and pinion mechanism के माध्यम से हम इनर मोशन को हम किस में बदलते हैं? रोटरी मोशन में बदलते हैं। राइट आंसर हमारा बी ऑप्शन हो जाएगा। जिन बच्चों ने बी आंसर दिया है उनका क्वेश्चन का आंसर सही है। The different between one M S D and one V S D in vernier caliper. तो यहाँ पे पूछा गया एक एम एस डी एंड एक वी एस डी का, यहाँ पे वन ईयर कैलिपर में आप जानते हो जो लीस्ट काउंट हम निकालते हैं एक एम एस डी माइनस एक वी एस डी से निकालते हैं ना। तो यही पूछा गया है कि एक एम एस डी एंड एक वी एस डी यहाँ पे इसका अंतर क्या होता है, क्या मान होता है। तो वन ईयर कैलिपर जो हमारी लीस्ट काउंट होती है वही हमारा पूछा गया है, क्योंकि लीस्ट काउंट का फार्मूला ही होता है वन एक एम एस डी माइनस एक वी एस डी। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा हमारा point zero two M M, ठीक है। यहाँ पर हम लोग मान रखते हैं कि एक मेन स्केल खाने का मान कितना होता है, एक वन ईयर स्केल खाने का मान कितना होता है, फिर उसको अंतर करते हैं, घटाते हैं तो हमारा क्या निकल के आता है, point zero two M M निकल के आता है। राइट आंसर हमारा ए ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में क्या पूछा गया, which one which one contains higher percentage of carbon, ठीक है। तो निम्न में से uh, किस में हमारी कार्बन प्रतिशत मात्रा सबसे अधिक होती है, आपको बताना है। राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का। तो सबसे ज़्यादा जो हमारी कार्बन प्रतिशत मात्रा होती है वो हमारी कास्ट आयरन में होती है। राइट आंसर हमारा डी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। चलिए सिंपल क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है least count of micrometer. Micrometer के यहाँ पे लीस्ट काउंट पूछा गया। निम्न से निम्न में से इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, बताना है कि माइक्रोमीटर की लीस्ट काउंट इसमें से कौन सी है। तो यहाँ पर point zero zero one M M यहाँ पे दिया है, zero point one millimetre, zero point zero two two millimetre, इनमें से कोई नहीं, चार ऑप्शन है। तो माइक्रोमीटर की जो सबसे छोटी माप होती है वो point zero one M M होती है ना। तो अब यहाँ पे point zero one M M तो दिया नहीं, राइट आंसर क्या होगा हमारा डी ऑप्शन होगा, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Size of tapping drill for M ten into one one point two five, ये पूछा गया है, क्या होगा राइट आंसर। यहाँ पे हमें क्या पूछा जा रहा है, यहाँ पे टैप ड्रिल साइज निकालना है और यहाँ पे जो टैप का साइज दिया है वो दस एम एम दिया है, जो वन पॉइंट फाइव दिया है मतलब क्या है, ये पिच दी गई।
तो निकालते कैसे हैं, कैसे फार्म निकालते हैं, देखिए हमने आपको सिखाया भी है। टैप ड्रिल साइज बराबर फार्मूला क्या होता है, अगर ये आप याद है तो निकाल सकते हो। टैप ड्रिल साइज बराबर होता है tap size minus two D, ठीक है। अब टैप टैप साइज हमारा कितना दिया, दस दिया, तो हमने दस रखा, माइनस टू डी होता है तो टू। अब डी क्या होता है, डी हमारा होता है point six one into pitch. क्या होता है D, point six one into pitch. अब पॉइंट सिक्स वन में दो का गुणा करेंगे और इसके बाद पिच हमारी कितनी दी है, वन पॉइंट फाइव। तो जितना दो का उसमें पॉइंट सिक्स वन में दो का गुणा करने के बाद जितना आएगा उसमें हम उसमें जब हम दो का गुणा करेंगे तो हमारा आता है वन पॉइंट टू टू। फिर उसमें हम वन पॉइंट फाइव का गुणा कर देंगे, फिर उसको दस में हम घटा देंगे तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। यहाँ पे मार्कर थोड़ा सही नहीं, इस वजह से यहाँ पे हमने बोल के आपको समझा दिया। फार्मूला अगर आपको याद है तो सिंपल से निकाल सकते हो। जिन बच्चों ने अभी हल करके निकाला होगा तो उनका राइट आंसर होगा, कुछ बच्चों को तो आंसर भी याद होगा, उन्होंने डायरेक्ट आंसर बता दिया होगा कि ए होता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आंसर बताना है। क्वेश्चन में पूछा गया which one of the following metal is corrosion resistance, निम्न में से कौन सी धातु जंग रोधी है। तो अब ऑप्शन है aluminium, tin, copper, mild steel, ये होगा। तो क्या होगा राइट आंसर, वह कौन सी धातु है जो जंगरोधी है? राइट आंसर हमारा क्या होगा, राइट आंसर बताएं। वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। राइट आंसर हमारा टीन होगा, राइट आंसर हमारा बी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सॉफ्ट सोल्डरिंग का तापमान होना चाहिए, चार सॉफ्ट सोल्डरिंग का तापमान होना चाहिए, बताइए राइट आंसर क्या होगा। सॉफ्ट सोल्डरिंग का तापमान होना चाहिए। जो बच्चे अभी जुड़े हैं या कुछ देर पहले जुड़े हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो कर दीजिएगा, और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। डेली हमारी क्लास एट पी एम में होती है और किसी नेटवर्क की वजह से अगर लेट होती है तो क्लास एट पी एम के बाद साढ़े आठ बजे स्टार्ट हो जाती है, फिर आठ पंद्रह में, जिसकी इन्फॉर्मेशन हम टेलीग्राम ग्रुप, टेलीग्राम चैनल में दे देते हैं, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसे आप ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। जहां पर दो हज़ार दो हज़ार से लगभग तीन हज़ार मेंबर जुड़े हुए हैं, तो वहाँ पर आप कोई भी क्वेश्चन डाउट है तो वहाँ पर भी अपना क्वेश्चन भी डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। तो यह राइट आंसर क्या होगा, सॉफ्ट सोल्डरिंग का जो तापमान होना चाहिए वो चार सौ पचास डिग्री से कम सेंटीग्रेड पर होना चाहिए, साढ़े चार सौ से कम होना चाहिए। राइट आंसर हमारा ए ऑप्शन हो जाना होना हो, होगा। और अगर ब्रेजिंग का पूछा जाता है तो वहाँ पे हमारा साढ़े चार सौ से अधिक होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे कौन सी विशेषता एब्रेशन का प्रतिरोध उत्पन्न करता है। ऑप्शन इंग्लिश में अगर देखें, which one of the following properties offer resistance of abrasions, यहाँ पे पूछा गया। ऑप्शन है हार्डनेस, टफनेस, डक्टिलिटी, मेलेबिलिटी। देखिए यहाँ पर समझे समझने की कोशिश करें, यहाँ पे पूछा क्या है कि वो कठोरता को घिसने का प्रतिरोध करता है, इस टाइप का क्वेश्चन पूछा पूछने पूछना चाह रहा है। तो राइट आंसर क्या होगा हमारा, बताया राइट आंसर क्या होगा। यहाँ पे प्रतिरोध करता है जो भी हमारी कठोरता, जो भी मतलब वह कौन सा मेटल का वह कौन सा गुण है जो घिसने का प्रतिरोध करता है, घिसने का विरोध करता है, वो हमारी कौन सी मेटल होती है, वो हार्डनेस होती है, ठीक है। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, हार्डनेस होगा। और डक्टिलिटी, इसे हम तार बनाते हैं, मेलेबिलिटी इसे चादर बनाते हैं, और टफनेस झटके सहने का गुण रखता है, ठीक है। एक सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इन्हें याद रखिएगा। जिन बच्चों को मेटल इंपॉर्टेंट में मेटल चैप्टर में दिक्कत है, कोई क्वेश्चन कंफ्यूजन रहता है, तो मेटल चैप्टर के हमने बहुत अच्छे से क्लासेस करवाई है, तो प्लेलिस्ट विजिट कीजिएगा। मेटल चैप्टर की हमने एम सी क्यू विथ डिटेल उसको समझाया हुआ है, जो भी फर्नेस है, मेटल है, सब कुछ पढ़ाया हुआ है बहुत अच्छे से, तो आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्पॉट फेसिंग। स्पॉट फेसिंग क्या है? स्पॉट स्पॉट फेसिंग निम्नलिखित के लिए किया जाता है। इंग्लिश में देख लेते हैं, double deburr the mouth of the drill hole. जो ड्रिल होल होता है उसके ड्रिल होल के जो मुख होता है उसके मुंह को क्या हम डेबर करते हैं। राइट बी ऑप्शन है make surface flat, make surface flat so that bolt head can take proper seat. इसका मतलब क्या है कि जो हाँ जो हमारा बोल्ट का हेड है क्या उस सीट में प्रॉपर बैठाने के लिए क्या हम स्पॉट फेसिंग करते हैं। थर्ड ऑप्शन है give fine finish to the drill hole, मतलब कि ड्रिल होल के होल को फिनिश करने के लिए करते हैं, फाइन फिनिश करने के लिए। क्या हम एनलार्जिंग the existing whole, मतलब कि होल को बड़ा करने के लिए करते हैं। तो स्पॉट स्पॉट फेसिंग का मुख्य काम क्या होता है कि हमने कोई हमने बोल्ट लगाया हुआ है, अब बोल्ट बोल्ट और इसके ऊपर जैसे कोई मशीन है, मान लो कोई भी प्लेट है, उसके ऊपर बोल्ट लगा हुआ है, या कोई सतह है, कोई जॉब है उस पर बोल्ट लगा हुआ है, ठीक है, कोई हमारा क्या है जॉब उस पर बोल्ट लगा हुआ है, उसका हेड जो है निकला हुआ है, तो अगर उसके ऊपर हमें कोई मशीन या कुछ रखना है तो वो प्रॉपर नहीं रख पाएंगे, है ना, क्योंकि हमारा हेड निकला हुआ। तो क्या करते हैं, हेड को अंदर बैठाने के लिए हम लोग स्पॉट फेसिंग करते हैं, ठीक है, और काउंटर बोरिंग करते हैं। काउंटर बोरिंग करने के बाद हम लोग स्पॉट फेसिंग करते हैं, सतह को बिल्कुल फ्लैट करते हैं। तो वो किस लिए करते हैं, बोल्ट के हेड को बिठाने के लिए, ठीक है। तो राइट आंसर हमारा बी ऑप्शन हो जाए। जिन बच्चों ने बी ऑप्शन लगाया था उनका क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का राइट आंसर उनका सही है। और आपने कितना स्कोर किया यहाँ पे कमेंट करके बताइएगा हमारे कितने सही हुए, ठीक है। तो जब वीडियो में जो पब्लिक कमेंट होता है वहाँ पर अपना स्कोर लिखिएगा कि हमारे बीस में सत्रह सही हुए कि अठारह सही हुए, जो भी है वो आप लिखिएगा, ठीक है। वीडियो अगर पसंद है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और डेली हमारी क्लास आठ बजे या फिर आठ पंद्रह में स्टार्ट होती है। आज के इस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को लेकर। और कल हम प्रीवियस पेपर ISRO का सॉल्व कराएंगे, ठीक है। कोशिश रहेगी कल हम ISRO का पेपर सॉल्व कराएं, क्योंकि ISRO का एग्जाम आपका दिसंबर या जनवरी में हो सकता है। आज की इस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। Bye bye, take care.